Delhi vishwavidyalaya छात्र संघ यानी कि desu चुनाव में महिलाओं के लिए आरक्षण की मांग को लेकर दिल्ली हाईकोर्ट ने Delhi University को तीन महीने में निर्णय लेने का आदेश दिया है। दरअसल दिल्ली हाईकोर्ट ने delhi vishwavidyalaya के कुलपति और अन्य संबंधित अधिकारियों को प्रतिनिधित्व पर विचार करने और तीन सप्ताह के भीतर desu चुनाव में महिलाओं के लिए पचास प्रतिशत आरक्षण लागू करने के लिए आवश्यक कदम उठाने का निर्देश दिया है। गौरतलब है कि ये याचिका शबाना हुसैन और अधिवक्ता आशु बिधूड़ी द्वारा प्रस्तुत किया गया था। उनका कहना है कि इस याचिका का उद्देश्य छात्र संघ की चुनावी प्रक्रिया में लैंगिक असमानता को दूर करना है। दरअसल याचिका में तर्क दिया गया है कि संघ में महिलाओं का वर्तमान प्रतिनिधित्व न होना उनके अधिकारों का उल्लंघन है और निर्णय लेने की प्रक्रिया में उनकी भागीदारी में बाधा डालता है। बात अगर पिछले चुनाव की करें तो ए बी वी पी ने desu के चुनावों में सचिव और अध्यक्ष के पद के अलावा संयुक्त सचिव के पद पर जीत हासिल की थी। वहीं कांग्रेस के भारतीय राष्ट्रीय छात्र संगठन यानी कि एन एस यू आई ने उपाध्यक्ष पद पर जीत हासिल की थी। आपको बता दें कि दो हज़ार चौबीस पच्चीस शैक्षणिक वर्ष के लिए delhi vishwavidyalaya छात्र संघ के चुनाव सत्ताईस सितंबर को होने हैं। नामांकन जमा करने की विंडो सत्रह सितंबर तक खुली है। अट्ठाईस सितंबर शनिवार को चुनाव नतीजे घोषित होने के साथ साफ हो जाएगा कि इस बार अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सचिव और संयुक्त सचिव पद पर कौन बैठेगा। अब हाईकोर्ट के इस निर्देश के बाद छात्र संघ में महिलाओं की भागीदारी और प्रतिनिधित्व बढ़ने की उम्मीद है, जिससे लैंगिक समानता और समावेशिता को बढ़ावा मिलेगा।